ओम सिरी गने सायनम दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पांच दिसंबर सौंबार के रासी फल के बारे में कि हादिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान नेना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिभी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिग्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए सोंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आपके वित्ते इस्तिती में काफी सुधार आ जाएगा कुछ नया सुरू करने के लिए आज का समय आपके लिए बहुती अनुपूल है आपकी महनत वे प्रियास के सार्थक परिणाम आज आपके सामने आएंगे विवायोगे लोगों के लिए किसी अच्छे रिष्टे संबन्दित बात चीत घर में सुरू हो सकती है दोस्तो समाज वे रिष्टेदारों में आपके प्रभाव साली व्यक्तित्व वे सरल स्वयभाव की वज़े से मान प्रतिष्टा बनी रहेगी समय कुछ मिला जुला प्रभाव आज आपके लिए लेकर आने वाला है परन्तु उसे बहतरिन बनाना आपका काम है कुछ समय से नजदी के रिष्टेदारों के बीच जो गिलेश शकवे चल रहे थे आज वे किसी के माध्यमता से दूर हो जाएंगे और रिष्टे में दोबारा मधुरत आएगी परतिष्ट लोगों से मेल जोल बड़ेगा जो आपके लिए भविष्टे के लिए बहुती लाबदायक साबित होगा धार्मिक इस्थल में जाने का आज प्रोग्राम बनेगा जिससे बहुत अधिक शानती और हलका आप महसूस करेंगे घर में सुक्षविदा संबंदित वस्तु होके भी खरीदारी होगी कोई कीमिती उपवार भी आज आपको मिल सकता है विध्यार्तियों को अपनी नोकरी संबंदित किसी छेत्र में इंटर्व्यू में सफलता के योग बन रहे हैं इसलिए पूरी महनत से अपने कार्ये पर रियासरत रहें अपने उसूलों और सिध्धानतों से किसी भी प्रिकार का समझोता आप ना करें प्रभावसाली वे प्रतीबावान लोगों के साथ में अधिक समय व्यतित करें इससे आपके आत्म बल वे आत्म विश्वास में वरत दी होगी तथा नकारात्मक विचार दूर होंगे भाग्या से अधिक अपने कर्म पर आज विश्वास रखें दिन आपके लिए आज का बहुती अच्छा है दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो किसी परिवारिक मसले को लेकर भाई बहनों के बीच कहा सुनी हो सकती है घर के बुजरगों की सलासे संबंदों को खराब होने से बचाएं धर्म के नाम पर कोई आपका नुकसान कर सकता है इसलिए स साफधान रहें घर के किसी बुजरगों के स्वास्त को लेकर भी आज चिंता रहेगी डॉक्टर के पास भी जाना पड़ सकता है दोस्तो साती साथ आपको भी अपने स्वयभाव से इगो को खत्म करना होगा जिससे प्रिसानिया जल्द ही हल होंगी किसी भी योजना पर कार करने से पहले उस पर अच्छी तरे से विचार आप हवश्य करें किसी दुखत समाचार मिलने से कुछ समय के लिए मन में उदासी और नकारत्मक विचार उठ सकते हैं परंतु आप जन्द ही सहज हो जाएंगे विध्यारती वर्ग पढ़ाई की अपेक्छा फाल्तु गलत फ रही है घर में भी छोटी सी बात पर एक कारण ही तनाव उत्पन हो सकता है इसलिए ज्यादा क्रोध करने से बचें दोस्तो सामाजिक गति विदियो पर अधिक ध्यान ना देने की वज़े से कुछ नजदी की लोग आपसे नाराज रह सकते हैं परंतु इन बातों पर ध्या साथी की भवनाओं का आप सम्मान करें इससे संबंद और अधिक मजबूत होंगे प्रेम संबंद मर्यादा पूर्ण रखें किसी विपरीत लिंगी मित्र के अचानक ही मिलने से आपको आश्चर्य जनक प्रसन्नता महसूस होगी घर परिवार का वातावरन आज बहुती योग घर में शुक्षांती बना कर रखेगा प्रेम संबंदों के भी आने वाले समय में विवा में परिणित होने के पूर्ण रूप से योग बन रहे हैं जीवन साती का आपको आपके कारों में पूर्ण रूप से शहयोग प्राप्थ होगा तथा घर में भी शकारात्मक वाता वरन बना रहेगा दोस्तों साती सात अपनी व्यस्तता में से कुछ समय परिवार वे बच्चों के लिए भी निकालना आपके लिए आवशक है इससे परिवार में आपकी रेस्पेक्ट और अधिक बढ़ेगी दोस्तों बात कर लेते हैं जापका वैवशाय केरियर के दोस्तों वैवशाय में अभी वर्तमान परिस्तितियां का प्रभाब बन रहा है धन संबंदित लेने दिन में बहुत अधिक आप सावधानी रखें क्योंकि धोका होने की भी संभाव न लग रही है नोकरी पेशा व्यक्तियों के आफिस का माहोल बहुती आज शांती पूर बना रहेगा कार्य छित्र में अगर किसी प्रकार का निवेश करने की आप सोच रहे हैं तो आज उस कार्य को बहुती गंभीरता से अंजाम दें इससे आपको भैतरीन रिजल्ट प्राप्त होंगे दिन आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा नोकरी में भी नई संभावन मिलने की उम्मीद हैं दोस्तो साती सात कार्य छित्र में दूसरों के हस्तोषेप से करमचारियों के बीच फूट पैदा हो सकती है इसलिए अपने निर्ण को प्रातिमिक तादें तथा वैवसाइक गतिविदियों पर भी अपनी पैनी नजर रखें साती सात नोकरी पेसा व पाएंगे परंतु सेयोगियों और करमचारियों का आपको उचित सपोर्ट मिलेगा नोकरी पेसा वाले व्यक्तियों को अपने उच अधिकारियों का पूर्ण रूप से सेयोग प्राप्त होगा वैवसाइक छित्र में आपकी कार्य छमता वै काबिलियत की वज़े से काम्य अभी आपके द्वार खटखटा रही है इसलिए प्रते कारों को आप आज बहुती गंभीरता से ले नोकरी पेसा व्यक्तियों को भी उनकी कार्य छमता के लिए प्रोतसान प्राप्त होगा जिसकी वज़े से उनका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त बहुती उत्थम रहेगा तथा आप उर्जा से भरपूर रहेंगे आज आप अपने आपको काफी तंद्रुस्त और तनाव मुक्त महसूस करेंगे या दोस्तों आज का समय आपके स्वास्त के लिए आज से बहुती अच्छा समय रहने वाला है दोस्त हम आपको जो इस उपाय को बताने जा रहे हैं इस उपाय को आपको आज रात यानि सौंबार की रात को आपको यह उपाय करना है जिया दोस्तो आपको करना क्या है जिया दोस्तो आज रात जब भी आप सोएं तो सोने से पहले आप एक लोटे में दूद या फिर जल भरकर पिशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद आप उस लोटे को भगवान भोलेनात का इसमरन करते हुए पीपल की जड़ में अरपित करें जहां दोस्तों इतना करने मात्र से ही भगवान भोलेनात बहुत जल्द प्रसन होंगे और आपकी समस्त मनों कामनों को पूर्ण करेंग वीडियो को लाइक करना ना भूले धन्यवाद